फिफ्टी रुपीज़ से जहाँ Clothes मिलने शुरू हो जाएँ तो आपको तो लगेगा कि ये सरोज नगर मार्केट है, बट नहीं, ये सरोज नगर मार्केट नहीं है, ये है जी Karol Bagh की Monday Market, जो है super affordable. Karol Bagh metro station से एग्जिट करते ही बिल्कुल मार्केट स्टार्ट हो जाती है और ये मार्केट लगती है स्पेशली मंडे को। तो आज मैं आपको दिखाने वाली हूँ Karol Bagh की Monday Market, जहाँ फिफ्टी रुपीज़ से Cloth स्टार्ट हो जाते हैं। मार्केट की स्टार्टिंग में ही मुझे कुछ स्टैंड्स दिखे जहाँ फिफ्टी, हंड्रेड या वन फिफ्टी की रेंज में Clothes मिल रहे थे, जिनकी क्वालिटी मुझे ओके ओके लगी। बाकी ये वाला स्टैंड जहाँ हंड्रेड रुपीज़ में इस टाइप की टॉप्स मिल रही हैं, इनकी क्वालिटी तो डेफिनेटली अच्छी थी। बिल्कुल अपोजिट आपको बैगेट का शोरूम मिलेगा, वहीं पर ये स्टैंड आपको दिख जाएगा। ये बिल्कुल लेटेस्ट ट्रेंडी टॉप्स हैं जो रेगुलर वेयर में आप पहन सकते हो। अगर आप कॉलेज जाते हो या अगर आप घर में वेयर करना चाहते हो तो इनकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी थी। हौजरी स्टफ में ये टॉप्स थी ज़्यादातर और कलर्स एंड ऑप्शंस काफ़ी सारे थे। वैसे कलेक्शन इतनी ज़्यादा थी ना, स्टैंड्स पर इतने ज़्यादा कपड़े लगे हुए थे कि मेरे लिए मूव करना भी बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा था। देन मैं थोड़ा सा आगे पहुंची तो मैंने कुछ स्टैंड्स देखे जहाँ Kurti प्लाजोज मिल रहे थे। तो Kurti plazzo काफ़ी अच्छे मिल जाएंगे इस मार्केट में आपको, और मैं आपके साथ उनका एड्रेस ज़रूर शेयर करूंगी जिन स्टैंड्स पर मुझे काफ़ी अच्छी वेराइटी दिखी। देखो, अगर आपको सिर्फ Kurti Kurti लेनी है ना तो 200 की रेंज में आपको ओनली Kurti मिल जाएगी। एंड अगर आपको Kurti विद प्लाजो लेना है तो 350 की रेंज में काफ़ी अच्छी Kurti plazzo आप यहाँ से ले सकते हो, वो भी कॉटन में। यहाँ पर जैसे ये कुछ सेलेक्टेड पीसेस मैं आपको दिखा रही हूँ, इनके पास ना काफ़ी अच्छी कलेक्शन थी। कलर ऑप्शंस भी इनके पास काफ़ी सारे थे और चिकनकारी कुर्तियाँ भी आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। ये सारी जो मैं भी आपको दिखा रही हूँ 350 की रेंज में है एंड आपको 350 की रेंज में Kurti विद प्लाजो मिल रही है, वो भी कॉटन में। देन भैया ने भी कुछ सेलेक्टेड पीसेस अपने हमें निकाल कर दिखाए। और आगे बढ़ते हैं तो मैंने देखा कि यहाँ फिफ्टी रुपीज़ की Jewellery मिल रही है, जो कि मोस्टली आजकल हर मार्केट में मिलती है। तो इस टाइप के इयररिंग्स आप फिफ्टी रुपीज़ में ले सकते हो, काफ़ी अच्छे लगते हैं यार, किसी भी Kurti के साथ आप पहन सकते हो इस टाइप के इयररिंग्स। कलेक्शन आप देख सकते हो, काफ़ी ह्यूज कलेक्शन है इनके पास। एंड ये फिफ्टी रुपीज़ के इयररिंग्स वाला जो स्टैंड है ये आपको मार्केट के स्टार्टिंग में ही मिल जाएगा। तो इनके पास ना मैंने कुछ पार्टी वेयर इयररिंग्स भी देखे, यार मुझे तो काफ़ी ज़्यादा पसंद आए इनके इयररिंग्स। देन आगे मैंने एक स्टैंड देखा जहाँ पर टॉप्स मिल रही थी और टॉप्स की कलेक्शन भी काफ़ी अच्छी थी। जैसे अगर आपको हकूबा में लेनी है या नूडल स्ट्रैप वाली लेनी है, डेनिम में लेनी है, मतलब बहुत सारी वैरायटी थी इनके पास भी। और टॉप्स की बात करूं तो इस मार्केट में जैसे आप देख ही सकते हो बोर्ड्स तो लगे ही हुए हैं। हंड्रेड रुपीज़ की Sale भैया ने लगाई हुई थी टॉप्स की। एंड जो अभी ये वाली दिखा रही हूँ, अगर आपको प्लेन लेनी है या आपको चिकन वर्क में लेनी है या आपको हकूबा में लेनी है, जैसे ये वाली, ये वाली इस टाइप की यार बहुत सुंदर लगती हैं आजकल। तो ये सब आपको यहाँ हंड्रेड टू टू हंड्रेड की रेंज के अंदर अंदर ना मिल जाएगा। एंड टॉप्स लेने के लिए भी आपको काफ़ी सारे यहाँ पर स्टैंड्स दिखेंगे, जहाँ पर हंड्रेड टू हंड्रेड तो मैंने आपको बता ही दिया। उसके अलावा आपको अगर टी शर्ट्स चाहिए राउंड नेक की या वी नेक की वो सब भी यहाँ पर मिल जाएंगी काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल। तो ये आप देख सकते हो कुछ टी शर्ट्स की कलेक्शन है। अच्छा, एक चीज़ और आपको मैं बताना चाहूँगी, वैसे तो Karol Bagh Market जो है यहाँ पे काफ़ी सारे शोरूम्स हैं। अगर आपको शोरूम्स Shopping करनी है ना तो वो कर सकते हो। उसके लिए आप किसी भी दिन आ सकते हो एक्सेप्ट मंडे, क्योंकि मंडे को यहाँ पर Monday Market लगती है जहाँ पर आप स्ट्रीट Shopping कर सकते हो। तो अभी मैं जो कवर कर रही हूँ Karol Bagh की Monday Market कवर कर रही हूँ और यहाँ पर आपको स्ट्रीट Shops दिखा रही हूँ कि यहाँ पर आपको किस टाइप की कलेक्शन मिल जाएगी। वैसे Jewellery एंड Clothes तो इस मार्केट में आपको मिलेंगे ही मिलेंगे, साथ ही साथ अगर आपको पर्स, हैंड Bags लेने हैं या फिर आपको लेना है फुटवेयर, वो भी सब कुछ आपको काफ़ी अफोर्डेबल रेट्स में यहाँ पर मिल जाएगा। लाइक 200 टू 300 में काफ़ी अच्छे फुटवेयर्स भी आप ले लोगे। उसके अलावा मैंने एक और ये स्टैंड देखा जहाँ पर काफ्तान्स या फिर मैक्सी ड्रेसेस मिल रही थी और देख सकते हो वेराइटी तो खूब सारी है। और अगर आपको लेने हैं आजकल के लेटेस्ट ट्रेंडी कॉट सेट्स तो वो भी यहाँ पर मिल जाएंगे। ये जो कॉट सेट्स हैं ये डेली वेयर कॉट सेट्स हैं, पार्टी वेयर नहीं है। तो डेली वेयर के हिसाब से अच्छी कलेक्शन आपको इस मार्केट में मिलेगी। टी शर्ट्स के भी बहुत ही सारे स्टॉल्स आपको दिखेंगे 150, 200 की रेंज में काफ़ी अच्छी अच्छी टी शर्ट्स आप ले सकते हो। गर्ल्स का कलेक्शन तो यहाँ मिलता ही मिलता है, साथ ही साथ आपको बॉयज़ के लिए भी यहाँ पर मिल जाएगा। प्लस अगर आप लेना चाहते हो होम डेकोर तो कुशन्स की यहाँ पर काफ़ी अच्छी वैरायटी होती है, कुशन कवर्स या कुशन्स भी ले सकते हो। और यहाँ पर मैंने एक हैट्स का स्टॉल देखा जहाँ पर काफ़ी अच्छी अच्छी हैट्स मिल रही थी। देखो गर्मियाँ तो अभी चल रही हैं और इस टाइप की हैट्स की ज़रूरत तो पड़ ही सकती है, तो ये हैट्स भी आप यहाँ से ले सकते हो। 150 की स्टार्टिंग रेंज भैया ने मुझे बताई जो काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल है। इसके अलावा अगर कोई क्वेरीज हैं आपके माइंड में इस मार्केट को लेकर तो आप मुझे डेफिनेटली कमेंट कर सकते हैं, मैं वहाँ आपको ज़रूर रिप्लाई करूँगी। सो सब्सक्राइब कर दो अगर नहीं किया है तो। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।